तो देखिए उसमें क्वेश्चन है CMS का है है ना? Write the following as decimal number and also their expanded form. इसको ये जो चीज़ लिखी है इसको डेसिमल नंबर में लिखना है, यानी डॉट में लिखना है, और इसकी expanded फॉर्म भी लिखनी है, ठीक। तो आपके पास लिखा हुआ है forty two tenths, forty two tenths, इसको भी ध्यान से देखिए, आप भी देखिए। फोर्टी टू टेंथ में टी एच एस लगा है। एक होता है फोर्टी टू टेंस लिखा हो, जैसे लिखा हो, जैसे लिखा है टू टेंस, मान लीजिए फोर्टी टू टेंस लिखा है, ठीक। इसका मतलब ये होता है कि फोर्टी टू में टेन से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि फोर्टी टू दस गुना, यानी कि forty two into ten four twenty, ठीक है। लेकिन यहाँ पे टेंथ्स में टी ई एन एस नहीं है, T E N T H S है। फोर्टी टू टेंथ्स यानी कि फोर्टी टू बयालीसवां हिस्सा, ठीक। तो इस टेंथ्स का मतलब होता है कि फोर्टी टू अपॉन टेन, इस टेंस का मतलब होता है इंटू टेन, और इस टेंथ्स का मतलब होता है टी एच एस वाला अपॉन टेन, ठीक। तो जस्ट जिस नंबर के नीचे टेन आ गया, जिस नंबर के नीचे टेन आ गया, तो एक जीरो है टेन में, तो एक नंबर से पहले पॉइंट लग जाएगा, फोर पॉइंट टू आंसर आ जाएगा आपका। तो फोर्टी टू टेंस का मतलब फोर पॉइंट टू, एक्चुअल इसका मतलब ये हुआ। अच्छा ये हुआ कैसे, तो आप लोग क्या करेंगे, डिवाइड करके देख सकते हैं। फोर्टी टू टेंस का मतलब तो जब भी टेंथ में टी एच एस लगाओ तो अपॉन टेन लिखते हैं, तो टेन से इसको डिवाइड कर दिया, जो नीचे होता है वो हमेशा बाहर रहता है और जो ऊपर होता है वो हमेशा अंदर रहता है, डिविडेंड बनता है, ठीक है। तो टेन फोर ज़ार फोर्टी माइनस किया टू बचा, फोर में फोर के जीरो, पॉइंट लगाया जीरो बढ़ाया, टेन टू ज़ार ट्वेंटी, तो हमारे पास आ गया फोर पॉइंट टू। क्या आ गया, फोर पॉइंट टू। तो और इसमें साथ में ये भी कहा गया था कि इसको expanded फॉर्म में भी लिखो, है ना। इसको डेसिमल फॉर्म में लिख दिया हमने, अब expanded फॉर्म में कैसे लिखे, डेसिमल फॉर्म तो ये हो गई भाई, expanded फॉर्म कैसे लिखी जाती है ये समझिए, ट्रिक बता रहे। पहले आप डेसिमल फॉर्म में कर लेंगे, उसके बाद expanded फॉर्म करने की कोशिश करिएगा। यहाँ पे आपकी आई है फोर पॉइंट टू, इसी को देख के इसको कैसे करेंगे कि जो फोर है पॉइंट से पहले वाला नंबर, इसको एज इट इज उतार लिया हमने, और जो पॉइंट है पॉइंट तो उतारना ही नहीं है expanded फॉर्म में, पॉइंट की जगह पे पॉइंट की जगह प्लस लगा देंगे, जस्ट पॉइंट की जगह पे हमने प्लस लगा दिया। और जो पॉइंट के बाद पहला नंबर है यानी टू, एक ही नंबर है, उसके अपॉन में टेन लगा देंगे क्योंकि टेंथ है, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद देखिए अगर मान लीजिए कि फोर्टी टू हंड्रेड्स होता तो हंड्रेड्स में D, D T H S है, टी एच एस है ना, बयालीस सौवां हिस्सा, ठीक है, किसी चीज़ के बयालीस सौ टुकड़े किए जाए फोर्टी टू हंड्रेड तो कितना होगा, तो ये चीज़ पूछ रहे हैं। तो हंड्रेड से यहाँ टेंथ था तो टेन से डिवाइड किया था, हंड्रेड से तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। अब हंड्रेड से होता है H U N D R A D S होता, टी एच एस ना होता तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते, ठीक है, हंड्रेड से तो हंड्रेड से डिवाइड किया। अब इसमें देखिए दो जीरो लगे हैं तो दो नंबर से पहले पॉइंट लग जाएगा, यहाँ एक जीरो लगा था तो एक नंबर से पहले पॉइंट लग गया सीधे तरफ से, यहाँ दो जीरो है तो दो नंबर से पहले पॉइंट लग गया। अच्छा ये तब भी अगर आपको करना है कि आया कैसे, ये कैसे आया? तो हंड्रेड नीचे है तो हंड्रेड बाहर लिखेंगे, जो नीचे होता है वो बाहर लिखते हैं, जो ऊपर होता है वो अंदर लिखते हैं, छोटे बड़ा मैटर नहीं करता। पॉइंट लगाया, जीरो बढ़ाया, ठीक है। Hundred four the four hundred, okay, hundred four the four hundred. अब इसमें से फोर हंड्रेड ट्वेंटी में से फोर हंड्रेड गया है तो ट्वेंटी बचे, ठीक है। पॉइंट लगा, जीरो अपने आप बढ़ जाएगा, हंड्रेड टू ज़ार टू हंड्रेड। हमारे पास पॉइंट फोर टू आया, पॉइंट से पहले अपनी तरफ से जीरो बढ़ा देते हैं, ठीक है। अब इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म कैसे लिखें भाई? जो नंबर लिखा है जीरो पॉइंट से पहले लिखा है तो हमने जीरो एज it is उतार दिया, पॉइंट की जगह पे हम प्लस लगाते हैं, लगा दिया। और पॉइंट के बाद जो पहला नंबर होता है उसके अपॉन में टेन लिखते हैं, जैसे कि हमने यहाँ लिखा था। और पॉइंट के बाद यहाँ देखिए पहला नंबर था तो टू अपॉन टेन, यहाँ पहला नंबर फोर है तो फोर अपॉन टेन। उसके बाद फिर प्लस लगाते हैं, जितने नंबर हो उतने प्लस, यहाँ पे फिर प्लस लगा और दूसरा नंबर है तो उसके अपॉन में हंड्रेड लिख देते हैं। तो ये हो गया forty two hundred decimal form में, ये एक्सपेंडेड फॉर्म में, ओके। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन था नाइन्टी सेवन tenths, ठीक है। तो ये कैसे लिखा जाएगा? तो नाइन्टी सेवन tenths का मतलब टी एच एस है तो।